हेलो प्यारे साथियों, स्वागत है आपका Studykar के इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पॉलिटी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। कल भी हमने भारतीय संविधान के अनुच्छेद से संबंधित प्रश्नों को डिस्कस किया था, जो आपकी प्रत्येक परीक्षा के लिए जैसे upsc, mppsc, ssc, Rrb जितने भी एग्ज़ाम है उन सब के लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा। यह हमारी 5000 से अधिक प्रश्नों की एक सीरीज है जो हम आपके लिए हर एग्ज़ाम के परिदृश्य से लेकर आए हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल Studykar को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। आप हमें इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर, ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे। ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो करने का फ़ायदा यह होगा कि जब भी कोई सूचना होगी तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाएगी। तो प्यारे दोस्तों, अगर आपने अभी तक Studykar के इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए चलते हैं, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। और आज का जो हमारा पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान में नागरिकता का वर्णन किस भाग में किया गया है, यह बताना है। तो पहला प्रश्न बहुत अच्छा प्रश्न है। हमें बताना है कि भारतीय संविधान जो है उसमें नागरिकता का वर्णन किस भाग में किया गया है। संविधान में, संविधान के किस भाग में नागरिकता के बारे में बताया गया है। तो पहला ऑप्शन है भाग चार, दूसरा ऑप्शन है भाग छः, तीसरा ऑप्शन है भाग दो और चौथा ऑप्शन है भाग आठ। तो जल्दी से इसका जवाब दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि इसका सही जवाब क्या होगा। भारतीय संविधान में नागरिकता का वर्णन किस भाग में किया गया है, इसका सही जवाब आप कमेंट करिएगा, क्या होगा। भाग चार होगा, भाग छह होगा, भाग दो होगा या भाग आठ होगा। तो प्यारे मित्रों, इसका जो सही जवाब होगा वह होगा भाग दो में। भारतीय संविधान में नागरिकता का जो वर्णन है वह भाग दो में किया गया है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक वर्णन है। भारतीय संविधान में हमें बताना है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद पाँच से लेकर के और ग्यारह तक किसका वर्णन किया गया है। नागरिकता का, मूल अधिकारों का, संघ और उसका कार्यक्षेत्र का या नीति निर्देशक तत्वों का।
तो दीजिएगा इसका सही जवाब क्या होगा? भारतीय संविधान के अनुच्छेद 5 से लेकर के अनुच्छेद 11 तक किसका वर्णन किया गया है? नागरिकता का, मूल अधिकारों का, संघ और उसका कार्य क्षेत्र का या नीति निर्देशक तत्वों का? तो दीजिएगा इसका सही जवाब क्या होगा? किसका वर्णन अनुच्छेद 5 से लेकर के अनुच्छेद 11 तक किया गया है? तो इसका प्रश्न क्रमांक दो का जो सही जवाब होगा वह होगा नागरिकता। यहाँ आप समझ सकते हैं कि क्या लिखा हुआ है, नागरिकता लिखा हुआ है। तो नागरिकता का वर्णन अनुच्छेद 5 से लेकर के अनुच्छेद 11 तक किया गया है। प्रश्न क्रमांक तीन आपकी स्क्रीन पर है और प्रश्न क्रमांक तीन है, किस वर्ष के बाद भारत में जन्म लेने पर उसे भारत की नागरिकता प्राप्त होगी? अर्थात हमें यह बताना है कि वह समय क्या था, वह डेट क्या थी, वह वर्ष कौन सा था जिसके बाद जन्म लेने पर भारत की नागरिकता प्राप्त होगी। अर्थात कोई व्यक्ति भारत में उस डेट या उस समय को, उस डेट को बताना है कि किसके बाद जन्म लेने वाला व्यक्ति भारत की नागरिकता प्राप्त कर सकता है। तो 26 जनवरी 1947, 15 अगस्त 1947 या 15 अगस्त 1950 या 26 जनवरी 1950। तो प्यारे मित्रों, दीजिएगा इसका सही जवाब। प्रश्न क्रमांक तीन जो है उसका सही जवाब दीजिएगा कि किस तारीख के बाद जन्म लेने वाले व्यक्ति को भारत की नागरिकता स्वतः मिल जाएगी। तो प्रश्न क्रमांक तीन का जो सही जवाब होगा वह होगा 26 जनवरी 1950। प्रश्न क्रमांक चार है, किस अनुच्छेद में के अनुसार यदि कोई व्यक्ति किसी विदेशी नागरिकता को प्राप्त कर लेता है तो उसकी नागरिकता, उसकी भारत की नागरिकता समाप्त कर दी जाएगी। अर्थात कोई व्यक्ति विदेश की नागरिकता ले लेता है तो उसकी नागरिकता समाप्त हो जाएगी। इस बात का वर्णन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद 6, अनुच्छेद 7, अनुच्छेद 8 या अनुच्छेद 9। तो प्रश्न क्रमांक चार बहुत अच्छा प्रश्न है, तो इसका जवाब जरूर दीजिएगा। क्या होगा, किस अनुच्छेद में इस बात का वर्णन है कि यदि कोई व्यक्ति विदेशी नागरिकता ले लेता है तो उसकी भारत की नागरिकता समाप्त हो जाएगी। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वह होगा अनुच्छेद 9।
क्वेश्चन फाइव आपकी सा, सामने है। माता की नागरिकता के आधार पर विदेश में जन्मे बच्चे को भारत की नागरिकता किस संशोधन द्वारा दी जाती है? तो हमें बताना है कि जो भारत माता की नागरिकता है उसके आधार पर विदेश में भी अगर माता उसकी भारतीय है और बच्चा विदेश में जन्म लेता है तो उसको भारत की नागरिकता किस संशोधन के द्वारा दी जाएगी, यह बताना है। तो नागरिकता संशोधन अधिनियम 1986 या नागरिकता संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे या नागरिकता संशोधन अधिनियम 1955 या इनमें से कोई नहीं। तो प्यारे मित्रों, दीजिएगा इसका सही जवाब कि वह कौन सा अनुच्छेद है जो, वह कौन सा अधिनियम है जो इस बात का वर्णन करता है कि यदि माता की नागरिकता भारतीय है और उसका बच्चा विदेश में जन्म लेता है तो उस बच्चे को भारत की नागरिकता मिल जाएगी। यह किस संशोधन में प्रावधान किया गया था? तो नागरिकता संशोधन अधिनियम 1985 या नागरिकता संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानबे या नागरिकता संशोधन अधिनियम 1955। तो प्रश्न क्रमांक पांच का जो सही जवाब होगा वह होगा नागरिकता संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानबे। प्रश्न छह है आपकी स्क्रीन पर, किसी को नागरिकता देना या उसकी नागरिकता समाप्त करने का अधिकार किसे दिया गया है? अर्थात हमारे भारतीय जो सिस्टम है उसमें यह राइट किसके पास है कि नागरिकता देना और उसकी नागरिकता समाप्त करने का राइट किसे दिया गया है? सर्वोच्च न्यायालय, भारतीय संसद, राज्यों को या प्रधानमंत्री को? तो वह कौन सी संस्था है जो किसी व्यक्ति को नागरिकता देता है या उसकी नागरिकता समाप्त करता है? तो यह अधिकार किसके पास है? सर्वोच्च न्यायालय, भारतीय संसद, राज्यों को या प्रधानमंत्री को? प्रश्न क्रमांक छह का जो सही जवाब होगा वह होगा भारतीय संसद को। भारतीय संसद को किसी की नागरिकता, किसी को नागरिकता देना और उसकी नागरिकता समाप्त करने का अधिकार दिया गया है। प्रश्न क्रमांक सात, भारत में किसको अधिकार है कि वह नागरिकता संबंधी जो नियम बनाए जाएंगे उसके आधार पर नागरिकता दी जाएगी? तो बहुत प्यारा प्रश्न है यह, और यह प्रश्न बहुत सरल है कि यह वह बात, यह प्रश्न कह रहा है कि वह कौन सी संस्था है कि जो कानून, जो नियम बनाएगी उसके आधार पर ही किसी को नागरिकता दी जाएगी। तो यहाँ नागरिकता लिख लिखा हुआ है, यह समझिएगा। तो नागरिकता जो है वह कौन सी संस्था है जो जिस, जो नियम बनाएगी और उसी नियम के आधार पर ही किसी को नागरिकता दी जाएगी? सर्वोच्च न्यायालय, प्रधानमंत्री, राज्य या भारतीय संसद? तो प्रश्न क्रमांक सात का सही जवाब आपको बताना है कि किसके नियम नागरिकता पर लागू होंगे, अर्थात वह कौन सी संस्था है जो यह कहेगी, जो नियम बनाएगी उसी के आधार पर किसी को नागरिकता दी जाएगी। अभी वर्तमान में भी नागरिकता से नागरिकता संशोधन अधिनियम आया है तो वह थोड़ा सा विवादों में रहा है, उसके खिलाफ लोगों ने प्रदर्शन किए हैं, तो वह भी आपको पढ़ना होगा। तो बताइएगा किसने, किसके, कौन नियम बनाता है और उन नियमों के आधार पर नागरिकता दी जाती है। तो इसका जो सही जवाब होगा वह होगा भारतीय संसद। जो भारतीय संसद जो नियम बनाएगी नागरिकता से संबंधित, उसी के आधार पर किसी को नागरिकता दी जाएगी। प्रश्न क्रमांक आठ, जो व्यक्ति पंजीकरण के माध्यम से भारतीय नागरिकता, यहाँ नागरिकता है, प्राप्त करना चाहता है, उन्हें वर्तमान में कितने वर्षों तक भारत में निवास करना होगा? अर्थात कोई पंजीकरण करवाता है भारतीय, भारत की नागरिकता लेने के लिए, तो वर्तमान में यह कितने वर्षों तक प्रावधान है कि वह भारत में निवास करे? छह वर्ष, तीन वर्ष, पाँच वर्ष या आठ वर्ष? तो वह वर्ष बताइएगा कि क्या होगा कि अगर किसी व्यक्ति को भारत की नागरिकता पंजीकरण के माध्यम से लेनी है तो उसे भारत में कितने वर्षों तक निवास करना होगा? छह वर्षों तक, तीन वर्षों तक, पाँच वर्षों तक या आठ वर्षों तक? तो प्रश्न क्रमांक आठ का जो सही जवाब होगा वह होगा पाँच वर्षों तक। अर्थात कोई पाँच वर्षों तक भारत में रहता है और उसका पंजीकरण करता है कि हमें भारत की नागरिकता ले, लेनी है, तो उसे भारत में पाँच वर्षों तक निवास करना अनिवार्य होगा। प्रश्न क्रमांक नौ है आपकी स्क्रीन पर, संविधान के किस अनुच्छेद में पाकिस्तान को प्रव्रजन कर, करके आए लोगों की नागरिकता के संबंध में प्रावधान किया गया है? तो ना संविधान का वह कौन सा अनुच्छेद है जिसमें पाकिस्तान से प्रव्रजन अर्थात वहां से आए हुए माइग्रेट करके आ, जो व्यक्ति आए हैं उनकी नागरिकता के संबंध में प्रावधान किया गया है? तो बताएं वह कौन सा अनुच्छेद है जो इस बात का वर्णन करता है कि पाकिस्तान से जो प्रव्रजन करके आए हैं लोग उनकी नागरिकता के संबंध में प्रावधान है। तो अनुच्छेद पाँच, अनुच्छेद छः, अनुच्छेद सात या अनुच्छेद आठ, क्या होगा इसका सही जवाब बताइएगा कमेंट बॉक्स में।
तो प्रश्न क्रमांक नौ का सही जवाब जो होगा वह होगा अनुच्छेद छह में। तो अनुच्छेद छह में इस बात का वर्णन किया गया है कि पाकिस्तान से आए हुए व्यक्तियों की नागरिकता के बारे में प्रावधान किए गए हैं। प्रश्न क्रमांक 10 है आपकी स्क्रीन पर। तो प्यारे साथियों, अगर आपने अभी तक Studykar के इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर करें। तो प्रश्न क्रमांक 10 को देखते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में पाकिस्तान से प्रव्रजन करने वाले नागर प्रव्रजन करने वाले लोगों की नागरिकता के बारे में उपबंध किया गया है? अनुच्छेद 5, अनुच्छेद 6, अनुच्छेद 7 या अनुच्छेद 8? तो वह कौन सा अनुच्छेद है जो पाकिस्तान से प्रव्रजन करने वाले लोगों की नागरिकता के बारे में उपबंध किया गया है? शायद यह प्रश्न रिपीट हुआ है, तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वह होगा अनुच्छेद 7। जो अनुच्छेद पाकिस्तान से प्रव्रजन करने वाले लोगों की नागरिकता के बारे में उपबंध किया गया है, उसका जो सही उत्तर होगा वह होगा अनुच्छेद 7, उसका वर्णन किया गया है। प्रश्न क्रमांक 11 है आपकी स्क्रीन पर। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है, तो हमें बताना है कि वह कौन सा भाग है जिसमें मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है। जो हमें, जो लोगों को मौलिक अधिकार दिए गए हैं उन अधिकारों का वर्णन किस भाग में किया गया है? भाग 6, भाग 7, भाग 3, भाग 14। तो वह कौन सा भाग है जो भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का वर्णन करता है? भाग 6, भाग 7, भाग 3 या भाग 14 है? तो बताएं इसका सही जवाब क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 11 जो है उसका सही जवाब बताइएगा क्या होगा कि भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का वर्णन जो है वो कहाँ किया गया है, किस भाग में किया गया है। तो प्रश्न क्रमांक 11 का जो सही जवाब होगा वह होगा भाग 3 में। भाग 3 में इसका वर्णन किया गया है। भाग 1 में राज्य एवं राज्य क्षेत्र का वर्णन किया गया है और भाग 2 में नागरिकता का वर्णन किया गया है और भाग 3 में मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है। यह फैक्ट भी आप याद रखें। प्रश्न क्रमांक 12 है आपकी स्क्रीन पर। भारतीय संविधान में मूल रूप से कितने मौलिक अधिकार हैं? बहुत सरल प्रश्न है, छठवीं सातवीं का प्रश्न है। जब हम कक्षा छः सात पढ़ते हैं तभी से हमें बताए जाते हैं, पाँच से, कक्षा पाँच से ही प्रारंभ किए जाते हैं कि मौलिक अधिकार कितने दिए गए हैं। तो सबसे इजी प्रश्न है प्रश्न क्रमांक 12 का सही जवाब सबको पता होगा कि क्या होगा कि भारतीय संविधान में मूल रूप से कितने मौलिक अधिकार हैं, कितने हमें फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं, लोगों को कितने अधिकार दिए गए हैं भारतीय संविधान में। तो पाँच मौलिक अधिकार, छह मौलिक अधिकार, सात मौलिक अधिकार या आठ मौलिक अधिकार। तो प्रश्न क्रमांक 12 का सही जवाब दीजिएगा, क्या होगा, कितने मौलिक अधिकार दिए गए हैं। तो इसका सही जवाब होगा छह मौलिक अधिकार। तो आज का जो आप प्रश्न लिख लीजिएगा यहीं पर, जब वीडियो खत्म हो जाए, वीडियो के खत्म हो जाने के बाद आपको जिस प्रश्न का उत्तर देना है उन प्रश्नों को मैं चेक करूंगा कमेंट बॉक्स में कि भारतीय संविधान में वो छह मौलिक अधिकार कौन-कौन से हैं जो दिए गए हैं। तो उन छह मौलिक अधिकारों का वर्णन आपको करना है कमेंट बॉक्स में, और कब करना है, जब यह वीडियो खत्म हो जाए। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें। प्रश्न क्रमांक तेरह आपकी स्क्रीन पर है, समानता के अधिकार का वर्णन किस अनुच्छेद से किस अनुच्छेद तक किया गया है। हमें यह बताना है कि समानता का जो अधिकार है उसका वर्णन किस अनुच्छेद से किस अनुच्छेद तक किया गया है। समानता के अधिकार का वर्णन किस अनुच्छेद से किस अनुच्छेद तक किया गया है। अनुच्छेद 14 से 18, अनुच्छेद 19 से 22, अनुच्छेद 23 से 24, अनुच्छेद 25 से 28। प्यारे साथियों, दीजिएगा इसका सही जवाब कमेंट बॉक्स में। बताइएगा कि समता के अधिकार का वर्णन किस अनुच्छेद में किया गया है। और आज का होमवर्क भी यही है, आपको घर में जाकर के पढ़ना क्या है, जो समानता का अधिकार है उसका वर्णन जिस अनुच्छेद में किया गया है उस समानता के अधिकार को आपको पूरा पढ़ना है। आपके पास एक constitution की बुक होनी चाहिए, संविधान की एक बुक होनी चाहिए। उस बुक में आपको यह पढ़ना है कि समानता का अधिकार है क्या, हमारे constitution में समानता का अधिकार किस प्रकार से दिया गया है। यह आज का होमवर्क भी होगा। तो घर में जाकर के आपको समानता का अधिकार पढ़ना है, क्या है समानता का अधिकार। तो प्रश्न क्रमांक तेरह का जो सही जवाब होगा वह होगा अनुच्छेद चौदह से अठारह तक। अनुच्छेद चौदह से लेकर के और अनुच्छेद अठारह तक समानता के अधिकार का वर्णन किया गया है। प्रश्न क्रमांक चौदह है स्क्रीन पर, संपूर्ण मौलिक अधिकारों का वर्णन किस अनुच्छेद से किस अनुच्छेद तक किया गया है। अर्थात यह पूछा गया है कि जो हमें मौलिक अधिकार दिए गए हैं उनका वर्णन किस अनुच्छेद से लेकर के और किस अनुच्छेद तक किया गया है। अर्थात आप समझ गए होंगे कि जो जितने भी हमें छह मौलिक अधिकार दिए गए हैं, छह मौलिक अधिकारों का वर्णन किस अनुच्छेद से लेकर के किस अनुच्छेद तक है।
तो पहला ऑप्शन है अनुच्छेद 10 से 12 तक, अनुच्छेद 12 से 35 तक, अनुच्छेद 30 से 35 तक, अनुच्छेद 35 से 40 तक। तो प्यारे साथियों, बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा कि संपूर्ण मौलिक अधिकारों का वर्णन कहाँ से कहाँ तक किया गया है। तो प्रश्न क्रमांक 14 का सही जवाब आपको देना है, क्या होगा इसका सही जवाब? संपूर्ण मौलिक अधिकारों का वर्णन जो है वो किस अनुच्छेद से किस अनुच्छेद तक किया गया है, इसका सही जवाब दीजिएगा, क्या होगा? मौलिक अधिकारों का वर्णन किस अनुच्छेद से किस अनुच्छेद तक किया गया है, इसका सही जवाब आपको देना है। तो प्रश्न क्रमांक 14 का जो सही जवाब होगा वह होगा अनुच्छेद 12 से अनुच्छेद 35 तक इसका वर्णन किया गया है। प्रश्न क्रमांक 15 आपकी स्क्रीन पर है, स्वतंत्रता के अधिकार का वर्णन किस अनुच्छेद से किस अनुच्छेद तक किया गया है? जो हमें स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है उसका वर्णन भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद से लेकर के और किस अनुच्छेद तक किया गया है? अनुच्छेद 19 से 22 तक, अनुच्छेद 12 से 35 तक, अनुच्छेद 30 से 35 तक या अनुच्छेद 35 से 40 तक। तो बताएं, जो स्वतंत्रता का अधिकार है उसका वर्णन किस अनुच्छेद से लेकर के और किस अनुच्छेद तक किया गया है? इसका सही जवाब दीजिएगा, क्या होगा इसका सही जवाब कमेंट करिएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो स्वतंत्रता के अधिकार का वर्णन किस अनुच्छेद से किस अनुच्छेद तक किया गया है, यह बात बताएं सभी लोग, क्या होगा इसका सही आंसर? अनुच्छेद 19 से 22, 12 से 35, 30 से 35 या 35 से 40। तो इसका सही जवाब होगा, प्रश्न क्रमांक 15 का जो सही जवाब होगा वह होगा 19 से 22 तक। अनुच्छेद 19 से 22 तक स्वतंत्रता के अधिकार का वर्णन किया गया है, इस बात को आपको ध्यान रखना होगा। प्रश्न क्रमांक 16, संविधान के 44वें संशोधन द्वारा किस मौलिक अधिकार को हटा दिया गया था? अर्थात जो 44वां संविधान संशोधन हुआ था उसमें किस मौलिक अधिकार को हटा दिया गया था? शिक्षा के अधिकार को, यात्रा के अधिकार को, संपत्ति के अधिकार को या मदद करने के अधिकार को। तो वह कौन सा अधिकार था जिसको हमने 44वें संविधान संशोधन द्वारा हटा दिया गया, हटा दिया था? पहले 7 मौलिक अधिकार हुआ करते थे, लेकिन फिर 44वां जब संविधान संशोधन हुआ तो उस 44वें संविधान संशोधन में उस अधिकार को हटा दिया गया। सभी लोग इसका आंसर जानते होंगे, तो कमेंट बॉक्स में दीजिएगा इसका सही जवाब। क्या होगा इसका सही जवाब कि संविधान के चवालीसवें संविधान संशोधन में जो कौन सा मौलिक अधिकार था जिसे हटा दिया गया था? तो इसका जो सही उत्तर होगा वह होगा संपत्ति का अधिकार। संपत्ति के अधिकार को चवालीसवें संविधान संशोधन में हटा दिया था। संपत्ति के अधिकार को संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत रखा गया? अधिकार से हटाकर के अनुच्छेद में वर्णन किया गया है इसका, तो कौन सा अनुच्छेद है जो इस संपत्ति के अधिकार का वर्णन करता है? तो अनुच्छेद 300 आ या अनुच्छेद 311 आ या अनुच्छेद 313 आ या अनुच्छेद 317 आ। क्या होगा इसका सही जवाब? प्यारे मित्रों दीजिएगा इसका सही जवाब क्या है कि संपत्ति के अधिकार को संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत रखा गया है। इसका सही जवाब आपको कमेंट करना है और बताना है कि संपत्ति के अधिकार को संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत रखा है। क्वेश्चन सेवेंटी, सेवनटीन का आंसर करिएगा सभी लोग, क्या होगा? अनुच्छेद 300 आ या अनुच्छेद 311 आ, अनुच्छेद 313 आ या अनुच्छेद 317 आ। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वह होगा अनुच्छेद 300 आ। अनुच्छेद 300 आ में संपत्ति के संपत्ति के अधिकार का वर्णन किया गया है। प्रश्न क्रमांक 18 आपकी स्क्रीन पर है। संविधान के भाग 3 को कहा जाता है, अर्थात जो संविधान का भाग 3 है उसको क्या कहा जाता है, इस बात को बताना है आपको। मूल अधिकारों का जन्मदाता, मूल अधिकारों का न्यायदाता, मूल अधिकारों का ईश्वर या मूल अधिकारों का प्रचारक। तो संविधान के भाग 3 को क्या कहा जाता है? तो दीजिएगा इसका सही जवाब कि संविधान के संविधान के जो भाग 3 है उसको क्या कहा जाता है, इस बात को बताइएगा। तो संविधान के भाग 3 को मूल अधिकारों का जन्मदाता या मूल अधिकारों का न्यायदाता या मूल अधिकारों का ईश्वर या मूल अधिकारों का प्रचारक क्या कहा जाता है? तो सभी लोग जानते हैं कि भाग 3 में मूल अधिकारों का ही वर्णन किया गया है, तो स्वाभाविक रूप से इसे मूल अधिकारों का जन्मदाता ही कहा जाता है।
प्रश्न क्रमांक 19, अनुच्छेद 19 में किस तरह की स्वतंत्रता का उल्लेख नहीं है? चूंकि अनुच्छेद 19 में स्वतंत्रता के अधिकार का वर्णन किया गया है तो हमें बताना है कि वह कौन सी स्वतंत्रता नहीं है अनुच्छेद 19 में। संघ बनाने की स्वतंत्रता, व्यापार और जीविका चलाने की स्वतंत्रता, या आवागमन की स्वतंत्रता, या जी, जी, जीवन जीने की स्वतंत्रता। तो इसका सही जवाब आपको कमेंट करना है। क्या होगा इसका सही जवाब? अनुच्छेद 19 में किस तरह की स्वतंत्रता का उल्लेख नहीं है? संघ बनाने की स्वतंत्रता, व्यापार एवं जीविका चलाने की स्वतंत्रता, आवागमन की स्वतंत्रता या जीवन जीने की स्वतंत्रता। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वह होगा जीवन जीने की स्वतंत्रता का वर्णन अनुच्छेद 19 के अंतर्गत नहीं किया गया है। आज के वीडियो का अंतिम प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, मूल अधिकारों का प्रारूप किसने बनाया था? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है यह। राजेंद्र प्रसाद, बी आर अंबेडकर, महात्मा गांधी या जवाहरलाल नेहरू। तो मूल अधिकारों का प्रारूप बनाने वाला व्यक्ति कौन था? हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री, वो सॉरी, राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी, या संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष बी आर अंबेडकर, या हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, या first prime minister of India Pandit Jawaharlal Nehru. तो मूल अधिकारों का प्रारूप किसने बनाया था? इसका सही जवाब आपको देना है। क्या होगा इसका सही जवाब? मूल अधिकारों का प्रारूप किसने बनाया था? तो इसका जो सही जवाब होगा वह होगा जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू ने मूल अधिकारों का प्रारूप बनाया था। तो प्यारे साथियों, वीडियो खत्म होने से पहले मैं आपसे वही प्रश्न पूछना चाहता हूं जो आपको इस वीडियो के खत्म हो जाने के बाद देना है। प्रश्न यह है कि हमारे संविधान में मौलिक अधिकार दिए गए हैं, तो मौलिक अधिकार बताना है कि वह कौन से मौलिक अधिकार हैं, उन मौलिक अधिकारों का नाम लिखना है, आपको कमेंट करके बताना है। प्यारे दोस्तों, अगर आपने अभी तक आपके अपने यूट्यूब चैनल Studykar को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें जिससे पीडीएफ मिल जाएगी, फेसबुक पर फॉलो करें, ट्विटर पर फॉलो करें, इंस्टाग्राम पर फॉलो करें, वीडियो को करें लाइक और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट करके आप आंसर दीजिएगा जो सवाल पूछा गया है। और होमवर्क भी सुन लें कि आपको समानता के अधिकार का को जा, जाकर के पढ़ना है घर में। तो चलिए चलते हैं, लेते हैं विदा। तब तक के लिए जय हिंद।